प्रदेश को गेहू बीज उत्पादन में आतम निर्भर बनाने के लिए क्रिशी विश्य विद्याले ने एक बड़ी सफलता हासिल की है। कुलपती प्रफेसर अशोक कुमार सर्याल का कहना है कि राज्य के किसानों को भी बीज उत्पादन से लाव होने की संभावना है। यह बीज बीज विव प्रदोव की विवाग का बीज उत्पादना क्षेतरफल है। इस बीज की जो उत्पादकता है वो प्रती हेक्टियर लगवग 30 कुइंटल की है। हमारे पास इस तरह विविन बीज उत्पादन का अनुमान है। इस विज को मर्टिपलाई करके बढ़ायन के लिए फॉंडेशन सीड त्यार किया जाता है। जो फॉंडेशन सीड त्यार किया जाएगा, उसका 30 कुइंटल प्रती हेक्टियर के साथ से हमारे पास 9000 कुइंटल पाद पाद होगा। 9000 कुटल जो मारे पास सीद आएगा उसको लगभग 9000 हेक्टियर भूमी चाहिए एक कुटल प्रती हेक्टियर बीज के हिसाब से ग्यों के लिए 9000 कुटल पैदा करने के लिए हमें किसानों से बीज उत्पादन करवाया जाएगा 9000 कुटल से जो बीज पैदा होगा तीसरी वार किस कुटल प्रती असाथ दो लाक सतरा हदार कुटल पैदा है जो पहला बीज उत्पादन उसको देले द्वारा होता है वह जिडर सीड कहलाता है उसकी सुधता और जर्मीनियसन सत प्रती सत होती है जो बीज बीज है क्योंकि वह क्रिशी विवार के जो बीज फार में बहां पर इसका अत्पादन किया जाता है यह बीज बीज त्यार होगा क्योंकि हमारे पास सीमाचल प्रतीस में लगबग साड़े तीन लाख एक्टिर क्शेतर फालए जिसे के लिए साड़े तीन लाख प्विंटल बीज की जरुर्त रहती है और हर वर्स जो है हमें ग्यों और धान के लिए 40.30 जो बीज है उसको नया देना पड़ता है तो उससे एक लाख 40.000 कुईटल बीज की प्रती वर्स अबसकता रहती है इस तरहा जो बीज फार्म पे हम जो बीज उत्पादन करेंगे उससे हमारे पास जो बीज आएगा वो फॉंडिशन कहला जाएगा चूंकि किसी विवाग के जो बीज फार्म है या तो वो समापत हो गए या दूसरे विवागों को जुमीन दे दी गई है इस तरह पिछले वर्स कांगडा क किसी विवाग ने 450 हेक्टियर भूमी किसानों से चिनत की गई है जहां परवाणित बीज त्यार किया जा रहा है उन रहा किसानों द्वारा किसी वाग के सहयोग से विश्व देलिया अगले वर्स जो है वो फॉड़िशन सीड क्यार करेंगा और उन्हीं किसानों से 9000 शेत्र जो जिसमें साड़े तीन लाख भूमी है उसके लिए बीज प्राप्ति होगी अपितु एक लाख तीस हगार कुंटल वी जो हमारे पास सर्प्लिस होगा जो दूसरे प्रदेशनों को भी हम बेज करके किसामनों के लिए लाव प्राप्त कर सकते हैं जो बीज हम उत्व क्योंकि जो ख्रीद मुल्य है वार सरकार द्वारा नजावत किया हुआ है वह 1925 रुपे है जब कि फॉंडेशन सीट का जो ख्रीद मुल्य माचल प्रदेश सरकार ने इस वार 500 रुप बढ़ाया है उसकी लागत 26 रुपे प्रतिक होंटल है और जो परमानित भी है उसकी ल जो अब स्वारा प्रदेश के लिए बीज की भी जो अप्रापती है वो पूरी की जाएगी इस तरह जो पांच किसमें यहां उगाई जा रही है उसके बारे में जो हमारे जो बीज के विज्यानिक हैं डक्टर कापिला वो इसके बारे मारें बताएंगी कौन कौन किसमें ज स्कूल निरंतर नए आयाम स्थापित कर रहा है स्कूल के कॉडिनेटर नरेश शर्मा बताते हैं कि स्कूल में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के साथ साथ विद्यार्थियों को जेई, नीट, एंडीए, एंटीएस जैसी विभिन कॉंपेटिटिव फरिक्षाओं के लिए भी तयार किया जाता है, हर वर्ष आयोजित होने वली साइंस इंग्लिश ओलंपियार्ड में भी भागिदारी सुनिश्चित करवाई जाती है, शिक्षा के साथ साथ खेलकूद में भी विद्यार्थि जोहर दिखा रहे हैं, आगामी सत्र के लिए रेजिस्टेशन शुरू तो अपने बच्चों के सुनहरी भविश्य के लिए आज ही रेजिस्टेशन करवाएं